हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका gatiman IQ study channel पर। और जैसा कि आपको पहले पढ़ाया गया था इससे पिछले वीडियो में वर्गमूल निकालने की विधि, तो उसके अंदर हमने आपको शॉर्ट ट्रिक से, एक तो गुणनखंड विधि से बताया था वर्गमूल निकालना, एक भाग विधि से और एक शॉर्ट ट्रिक से भी सिखाया था कि वर्गमूल कैसे निकालते हैं। तो आज हम वर्गमूल के वर्गमूल के महत्वपूर्ण प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो एग्ज़ाम के अंदर, आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के अंदर आते ही आते हैं और डेफिनेट आते हैं। आप कोई सा भी एग्ज़ाम दें, चाहे ग्रुप डी दें, रेलवे NTPC दें, या आप रीट थर्ड ग्रेड अध्यापक राजस्थान के अंदर या पुलिस डिपार्टमेंट का दें, तो आजकल ऐसे प्रश्न आने लगे हैं। तो आप इन प्रश्नों को ध्यानपूर्वक देखें और बने रहें वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज आपको इस वीडियो से आप निश्चित ही होगा। तो आइए चलते हैं प्रश्नों की ओर। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंचते रहें और आपको हर नई जानकारी मिलती रहे और सभी विद्यार्थियों का और आपके मित्रों का सहयोग बना रहे और उन्हें भी लाभ मिलता रहे और हमारे चैनल पे ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी आपको प्रदान करते रहें हम। ऐसा हमें भी मोटिवेशनल मिले। क्यों? क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन और लाइक ही हमारी एक अच्छे मनोबल के साथ वीडियो प्रदान करें और नई नई चीज़ें आपको बताएं। तो आइए देखते हैं। तो देखिए, एक इस तरह का एक क्वेश्चन आता है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहला है हमारा, लेते हैं हम। ये जस्ट उससे आगे का वीडियो रहेगा हमारा कि अगर आपको इस तरीके से दे दे क्वेश्चन सिक्स प्लस और फिर इसके अंदर अंडर रूट दे दे आपको सिक्स प्लस और फिर इसके अंदर अंडर रूट दे दे आपको सिक्स प्लस और फिर इसके अंदर भी अंडर रूट दे दे आपको, इस तरीके से आपको देता जाए सिक्स और फिर प्लस लगा के डैश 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 इनफाइनाइट अनंत तक दे दे आपको। तो इसका वर्गमूल ज्ञात करें, vargmul gyat karo. इस प्रश्न को कैसे सोल्व करेंगे? तो देखिए बहुत आसान है ये प्रश्न। जब भी आपको अंडर रूट में इस तरह का प्रश्न दे छः प्लस और फिर अंडर रूट में छः और फिर प्लस लगा के उसके भी अंडर रूट में छः, इस तरीके से ये अंडर रूट छः प्लस अंडर रूट छः प्लस अंडर रूट छः इस तरह से और अनंत तक वो जाए, लिमिट नहीं है इसकी, अनंत तक जाए। तो इस स्थिति में क्या करते हैं, छः के बाद वाली पूर्ण वर्ग संख्या लिखें। तो पूर्ण वर्ग मैंने आपको कल बताया था, जिसका वर्गमूल निकल जाए या स्क्वायर करने पर उसी संख्या का वर्ग जो आता है उससे वर्गमूल निकाला जा सके। तो आप जानते हो छः के जस्ट बाद अगर हम करें सात, तो सात अगर हम छः के जस्ट बाद सात देखते हैं तो सात का अगर हम अंडर रूट निकालते हैं तो क्या निकलेगा क्या निश्चित मान? तो ये नहीं होगा। अभी मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ ऐसा। फिर अगर हम आठ निका आठ का देखें तो ये भी अंडर रूट से बाहर नहीं निकलेगा पूरी बार, ये भी नहीं होगा, हम्म, ये भी नहीं होगा। फिर अब नौ को देखते हैं हम, नौ, तो जब इसका अंडर रूट लेते हैं तो ये बाहर निकलता है ऐसे, तीन इंटू तीन बराबर तीन, तो ये राइट आंसर होगा हमारा। तो हम क्या करेंगे, नौ लेंगे, तो छः के बाद आने वाली पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी होगी, बराबर नौ होगा, हैं, और इसको बाहर निकालेंगे तीन, तो यही हमारा वर्गमूल हो जाएगा। तो इसको हम इस तरह से लिखेंगे, अंडर रूट में ही, अंडर रूट में ही लिखेंगे छः सॉल्यूशन छः। यहाँ तक तो मैंने आपको दिखाया था कि कैसे लेना है आपको छः, और ये जो अभी इसका वर्गमूल निकला तीन, इस अंडर रूट नौ का, तो तीन तो बराबर अंडर रूट नौ बराबर तीन आंसर। आपको इस तरह से सोल्व करना है। ऐसा एक दूसरा एग्जांपल लेके दिखाता हूँ मैं आपको, अब आप समझ जाएंगे अच्छे से, देखना ध्यान से। बारह प्लस, फिर इसके अंडर रूट में भी आप जानते हो बारह ही रहेगा, प्लस अंडर रूट में बारह प्लस अंडर रूट में बारह प्लस डैश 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 इनफाइनाइट तक। तो अब क्या करना है, यहाँ सिंपली समझ लो, बारह के बाद ऐसी संख्या बताओ, बारह के बाद का पूर्ण वर्ग ज्ञात करेंगे तो तेरह होगा नहीं, चौदह होगा नहीं, पंद्रह होगा नहीं, सोलह होगा। देखो बारह के बाद का पूर्ण वर्ग सोलह है। अब सोलह को क्या करेंगे अपन, यहाँ सोलह लिखेंगे अंडर रूट में, हैं। फिर इसको आप ऐसे तोड़ सकते हो, चार इंटू चार सोलह होता है, होता है ना। तो अब क्या करोगे आप, ये बराबर बाहर निकल के चार हो जाएगा, चार बाहर निकल जाएगा, वर्गमूल, वर्गमूल है ना, सोलह का वर्गमूल चार बाहर निकल गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पूर्ण वर्ग संख्या है सोलह। अब इसी चार को इस बारह में जोड़ देंगे इस तरीके से, बारह प्लस चार तो बराबर अंडर रूट सोलह, और बाहर निकल गया ये।
इसी वर्गमूल को इस चार को इस बारह में इस तरह से अंडर रूट में बारह लिख के प्लस चार लिख देते हैं, जो ये हो गया सोलह और सोलह और फिर वैसे ही बिल्कुल बाहर निकल के चार हो जाता है ये, और ये आपका आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए आप, अगर आपको माइनस में कोई क्वेश्चन दे दे, तीसरा क्वेश्चन देखते हैं हम, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, ध्यान रखना। छः, फिर आपको ये दे दे माइनस में छः हैं, और फिर इसके भी माइनस में दे दे छः अंडर रूट के अंदर और डे डे डैश इनफाइनाइट। तो इसमें क्या करेंगे हम कि छः से पहले वाली ये माइनस के कारण, ये माइनस चिन्ह के कारण छः से पहले वाले पूर्ण वर्ग संख्या तो वो कितनी होगी, वो जानते हैं, पाँच तो है ही नहीं, क्योंकि पाँच का अंडर रूट करोगे तो कुछ होगा नहीं, तो पाँच से पहले भी देखो फिर तो चार, तो चार होगा, चार होगा हैं, इसलिए इसलिए अंडर रूट चार लिखेंगे तो ये बाहर निकल के क्या बनेगा दो। तो यहाँ क्या करेंगे हम छः और ये माइनस के कारण, वहाँ प्लस था इसलिए हम प्लस कर रहे थे, और यहाँ माइनस दो, तो बराबर अंडर रूट चार जो बाहर निकल के दो, यही आपका आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से सॉल्व होंगे। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि ये प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे एग्जाम के दृष्टिकोण से। हम्म, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक प्रकार का और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका, देखिए इस तरह का क्वेश्चन देते हैं जिसके बीच में कोई चिन्ह ही नहीं हो। चौथा क्वेश्चन देखते हैं हम, अंडर रूट टू, फिर दे दे आपको अंडर रूट टू, फिर दे दे आपको अंडर रूट टू, हैं, ये एक दूसरे के अंदर रहते हैं, हैं, और इस तरीके से डे डे डैश करके इनफाइनाइट दे दे, यहाँ कोई चिन्ह नहीं है। तो इस तरह के जब भी क्वेश्चन आए, ये कितनी भी बार है अनंत का मतलब चार बार भी लिख सकता है, पांच बार भी लिख सकता है, आप कंफ्यूज मत होना, इनके बीच में कोई चिन्ह नहीं रहेगा। तो इसमें आपको सीधे दो आंसर लिख देना है बस, अगर इस तरह देता है तो। हम्म, अगर इसी क्वेश्चन को इस तरह से दे दे, कहने का मतलब है ज़रूरी नहीं दो ही दे, ये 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 तीन कर दे, सपोज करो आप लो, ये तीन कर दे, फिर अंडर रूट तीन, फिर अंडर रूट तीन और डैश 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 अनंत, तो इसका सीधा आंसर आपको क्या करना है तीन, जब इनके बीच में कोई चिन्ह ना हो। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देख के स्टूडेंट्स या परीक्षा में बैठे लोग घबरा जाते हैं कि यार ये कैसे होगा, इसकी वैल्यू रखने लग जाते हैं रूट थ्री की और उसको सोल्व करने लग जाते हैं, कुछ नहीं है, यही का यही आंसर हो जाता है सीधा ऐसे कैसे ही है। तो ये मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा।
अब यहाँ तक जो आपके हैं ये क्वेश्चन लगभग लगभग इम्पोर्टेंट करवा दिया है। और एक क्वेश्चन और आता है आपके अधिकतर, वो वर्गमूल का है, वो मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा, है कि वो हमेशा क्या आता है, इस तरीके का क्वेश्चन आता है ये एग्ज़ाम के अंदर। कई एग्जामों में देखा मैंने कि ज़ीरो पॉइंट नाइन का वर्गमूल ज्ञात करो तीन स्थान तक, तीन स्थान तक। ये ऐसे ही पूछ लेता है कि ज़ीरो पॉइंट नाइन का वर्गमूल, घनमूल नहीं, यहाँ वर्गमूल की बात हो रही है, ध्यान रखना थोड़ा सा क्वेश्चन ये इंपॉर्टेंट है इसलिए करवा रहा हूँ मैं आपको। तो आपको कुछ नहीं करना है, आप सीधे ऐसे लिखेंगे ऐसे, और आप यहाँ पे क्या करेंगे ज़ीरो पॉइंट नाइन लिखेंगे। और ऐसे वर्गमूल जब भी आए पॉइंट वाले तो आपको पॉइंट के इधर सीधे जोड़े बनाने हैं। तो एक तो आप ऐसा जोड़ा बनाएं ये, फिर अपनी मर्जी से दो जीरो लगा के, क्योंकि दो का जोड़ा बनता वर्गमूल, और फिर दो का जोड़ा बना दे इस तरह से। हम्म? अब आप जानते हैं इसमें किसका भाग जाएगा, आठ अठाई चौंसठ, नौ का भाग जाएगा, नौ का भाग जाएगा। और पॉइंट यहाँ पे आप पहले से लगा दें ये वाला, क्योंकि इसके लिए नौ नाम इक्यासी, यहाँ क्या बच जाएगा नौ, ठीक। और यहाँ पे आपको मैंने सिखाया ही था भाग विधि से, तो ये प्लस अट्ठारह है। अब ये दो जीरो उतर जाएगा यहाँ पर, तो इसको अब हमें तो अंदाज़ा लग जाता है, आप इसको कितनी बार गुणा करेंगे, आठ बार गुणा करेंगे, हैं आठ नहीं चार बार, सॉरी, क्यों, क्योंकि चार बार गुणा करेंगे तो आप यहाँ करके देख लीजिए, ये अठारह तो पहले से ही था वहाँ, और जो जिससे गुणा करते हैं उसको यहाँ लिखते हैं और उसी से नीचे गुणा कर देते हैं। तो चार जो सोलह की छः हासिल का एक, चार आठ बत्तीस, एक तैंतीस का तीन, हासिल का तीन, चार एकम चार तीन सात। अब अगला अगर एक सौ चौरासी जोड़ते हैं तो ये नौ सौ से ऊपर निकल जाएगी संख्या, है ना। तो इसीलिए कितनी बार जाएगा, ये तो नौ नाम इक्यासी चला ही गया पॉइंट के बाद, है ना, नौ नाम इक्यासी गया था ना, ये इक्यासी लिखा था अपन ने, नौ का भाग दिया था तो नौ नाम इक्यासी, तो इक्यासी आया था, नौ जोड़ा अट्ठारह, अब इसमें चार का भाग देंगे तो सात सौ छत्तीस आएगा, तो ये चार भी यहाँ लिख देंगे और ये सात सौ छत्तीस। अब इसको माइनस करेंगे, दस में से छः गया चार, यहाँ बच गया नौ में से तीन गया छः और ये एक, है ना, यही बचेगा एक सौ चौंसठ। अब क्या होगा कि यहाँ पे ये चार प्लस हो जाएगा, है ना, जिसका अपन गुणा करते हैं उसी को प्लस कर देते हैं, तो ये वन एटी एट हो जाता है यहाँ पर, और ये दो जीरो अपने उतर के यहाँ आ जाते हैं, ये आखिरी रहेगा तीन अंकों के लिए, हैं। अब देखो कोशिश करो किसका हो जाएगा भाग यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे जाएगा आठ का, क्यों, क्योंकि थोड़ा सा अंदाज़ा लगा लिया करो, आठ अठाई चौंसठ ये दिख रहा है आपको, हैं, तो इस हिसाब से भी अपन कर सकते हैं। तो इसको ऐसा करके देखते हैं, एक आठ आठ और ये आठ का कर रहे हैं तो आठ से गुणा कर देंगे, क्यों, क्योंकि एक सौ अट्ठासी तो पहले ही है। अब जितनी बार हम भाग दे रहे हैं इसके अंदर वो यहाँ और उसी के नीचे उसी संख्या से गुणा, तो आठ का आठ बार दे रहे तो आठ से गुणा करते हैं, आठ अट्ठाईस चौंसठ की चार, हासिल का छः हैं, आठ अट्ठाईस चौंसठ और छः सत्तर की जीरो है, सत्तर की जीरो हासिल का सात, आठ अट्ठाईस चौंसठ और छः सत्तर और एक इकहत्तर की एक, हासिल का सात, आठ एक आठ सात पंद्रह। अब देखो आप, ये सोलह हज़ार चार सौ, ये पंद्रह हज़ार एक सौ चार आ गया हैं। अब अगर इसके अंदर हम आठ नौ बार देते तो ये इसको क्रॉस कर जाता, हम्म क्रॉस कर जाता है ना। तो इसको क्यों, क्योंकि यहाँ ये ये बन चुका है। अब आठ बार दिया ना हमने, तो ये आठ ही प्लस कर देंगे। अगर इसको नौ बार देते तो ये नौ, तो इसमें अगर आप दो हज़ार के आसपास अट्ठारह सौ जोड़ोगे तो ये संख्या क्रॉस होकर सोलह सौ से ऊपर निकल जाती। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पंद्रह हज़ार एक सौ चार। हम्म अब इसको हम माइनस कर देते हैं, और ये कितनी बार गया, आठ बार गया, तो इसको हम माइनस कर लेते हैं, तो ये बारह सौ छियानवे आ गया माइनस करने पर, हैं ठीक। क्यों, क्योंकि दस में से चार गया छः, और यहाँ नौ, और यहाँ आपके तीन में से एक गया दो, और ये एक इसमें से, और ये कट कट गया, वो कुछ नहीं। तो अब देखिए, कहने का तात्पर्य है कि क्वेश्चन देखिए आपका क्या था कि ज़ीरो पॉइंट नाइन का है, ज़ीरो पॉइंट नाइन ये, तो ज़ीरो पॉइंट नाइन का वर्गमूल क्या प्राप्त हुआ हमको, ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर एट। आप सोच भी नहीं सकते हैं कि ये ऐसा आएगा, इसीलिए ये सवाल पूछता है बार बार। तो आप ये कैसे ज्ञात किया आप देख लेना। तो चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो आज आपका ये और वर्गमूल लगभग समाप्त हो गए हैं। तो ऐसे ही नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।